Hello and welcome everyone. हम ना मिडिल क्लास फैमिली से हों या अपर मिडिल क्लास फैमिली से हों, हमारी ना कोशिश हमेशा ये होनी चाहिए कि हम कहाँ से थोड़ा बहुत अपने घर में मनी सेव कर सकें और उस चीज़ को ना काफ़ी अच्छे से यूटिलाइज़ कर सकें, क्योंकि छोटी छोटी सेविंग्स ना हमें कभी कभी बहुत ज़्यादा काम आती हैं। तो ऐसी बहुत सी हैबिट्स होती हैं ना जिससे हम अपने किचन से ही सेविंग्स कर पाएंगे। तो आज के इस वीडियो में मैं आपसे कुछ ऐसी ही सिंपल एंड छोटी छोटी हैबिट शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए बिना देरी करे हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हमारे किचन में ना बर्तन डेली धुले जाते हैं और कई बैचेस में धुले जाते हैं। तो बहुत से लोग ना इस टाइप के लिक्विड सोप यूज़ करते हैं और बहुत से लोग ना डिश सोप यूज़ करते हैं। तो दोनों का आज मैं आपको कैसे हम लोग बचत कर सकते हैं वो बताती हूँ। जैसे आप इस टाइप के बार अगर यूज़ करते हैं ना तो थोड़े गहरे कंटेनर में रखेंगे इसको, तो उससे आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा, क्योंकि बर्तनों को धुलते धुलते ना उसमें थोड़ी बहुत पानी भी जाता है और वो जो पानी होता है ना वो हम लोग अपने बर्तनों को वॉश करने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि वो साबुन में मिक्स होके ना एक लिक्विड सोप टाइप का ही हो जाता है। उसको हम लोग अपने दूसरे बर्तनों को साफ़ करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। और कई बार ना ऐसे सोप रखने के लिए हम लोग ऐसे कंटेनर्स ले लेते हैं जिनके नीचे होल्स होते हैं, बट वो ना हमारे लिए काफ़ी किफ़ायती नहीं होता है, क्योंकि जो पानी होता है ना वो उससे ड्रेन आउट हो जाएगा और उससे हमें कोई फ़ायदा नहीं होगा। ऐसे कंटेनर्स खरीदने के लिए ना आपको पैसे भी इन्वेस्ट नहीं करने पड़ेंगे, क्योंकि ये जो मार्केट से हम लोग फूड वगैरह मंगाते हैं उसके कंटेनर हैं, तो ये हमारे घर पर होते ही होते हैं। और अगर आप बर्तनों को क्लीन करने के लिए लिक्विड सोप यूज़ करते हैं तो उसका आप डायरेक्टली ना यूज़ करके उसे ना किसी अदर बॉटल में, उसी टाइप के बॉटल में आप भर लीजिए। या तो मैं दो टाइप के बॉटल्स खरीदती हूँ, एक छोटी एक बड़ी, उसी में ना मैं उसको डाइल्यूट करके रख लेती हूँ और इससे ना आपका सोप जो है ना वो ज़्यादा यूज़ नहीं होगा और आपकी वेस्टेज भी बचेगी। तो इस तरीके से शेक करके आप रख लीजिए इसको और ईजिली आप इसको यूज़ करिए और काफ़ी अच्छा ये आपका चलेगा। और रिफिल पैक भी ना आप चाहें तो साथ में रख सकते हैं, नहीं तो आप इसको वैनिटी में रख लीजिए। किचन में ना काम करते करते हमारे टैप्स भी काफ़ी गंदे हो जाते हैं और इस टाइप के जो ओपनिंग वाले टैप्स होते हैं ना इनको हमें रेगुलरली क्लीन करते रहना चाहिए। देखिए इन्हें मैं ओपन करूँगी और मैं है ना इन्हें हर फिफ्टीन डेज़ पे क्लीन करती हूँ, बट तब भी ये गंदे हो जाते हैं। तो इनको अगर आप रेगुलरली क्लीन करते रहेंगे ना तो इनमें ब्लॉकेज होने की दिक्कत नहीं होगी और आपको एक्स्ट्रा जो हमें प्लम्बर का खर्चा देना पड़ता है ना वो भी नहीं देना पड़ेगा अगर हम लोग टाइम टू टाइम इसको क्लीन करते रहेंगे तो। और काफ़ी सिंपल होता है इनको क्लीन करना, बस आप किसी कपड़े की हेल्प से इसको क्लीन कर लीजिए और बस आपका काम हो गया। और थोड़ी अगर ज़्यादा ब्लॉकेज की दिक्कत है तो आप विनेगर वाला सॉल्यूशन भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। इसी तरीके से सिंक साइड पे ना मैंने एक छोटा सा डस्टबिन रखा है, जो छोटे मोटे कचरे होते हैं ना मैं इसी में डालती हूँ। और इसमें ना ज़्यादा इन्वेस्ट ना करते हुए मैंने पीडियाश्योर का डब्बा लिया है, क्योंकि ये डब्बा ना काफ़ी स्टर्डी था और साथ ही साथ ना इसका जो ऊपर का मुँह था वो ना काफ़ी वाइट था, तो कोई भी कचरा डालना और निकालना और इसको क्लीन करना ना काफ़ी ईजी होता है, तो मैंने ये चूज़ किया। और आप ना इसी तरीके से बहुत सारे अलग अलग टाइप के कंटेनर्स अलग अलग तरीके से भी यूज़ कर सकते हैं।
हम सभी को ना शौक़ होता है नई नई टाइप की डिशेस बनाना और उसके बाद ना उसके लिए अलग अलग टाइप के बाज़ार से मसाले एक्स्ट्रा ही लेकर आ जाते हैं और ये मसाले ना हम लोग लाकर रूम टेम्परेचर पे रख देते हैं। बट हम लोग क्या नोटिस करते हैं, कुछ टाइम के बाद ना वो थोड़े से ख़राब होने से लगते हैं, उनमें मॉइस्चर आ जाता है। तो इनको मॉइस्चर से बचाने के लिए ना मैं इन मसाले के पैकेट्स को डायरेक्टली फ्रिज में स्टोर कर देती हूँ। और इन मसालों को और अच्छे तरीके से रखने के लिए आप इस टाइप की जो छोटी बास्केट्स आती हैं ना, पुल आउट बास्केट्स हैं ये, इनको ना आप ईजिली यूज़ कर सकते हैं। बट मेरी फ्रिज ना थोड़ी सी छोटी है तो मैं इस टाइप के बास्केट प्रेफर नहीं करती हूँ। और मैं ना अपने रेफ्रिजरेटर में कुछ दालों, मटर, छोलों इनको भी स्टोर करके रखती हूँ, तो इतनी ना स्पेस नहीं बचती है कि मैं डिफरेंट डिफरेंट टाइप के बास्केट्स यूज़ करूँ। और ना कभी कभी हमें ये भी दिक्कत आती है कि छोलों और मटर में ना कीड़े लग जाते हैं, तो अगर आपके फ्रिज में ना थोड़ी बहुत स्पेस है, अगर आप कंटेनर्स में नहीं रखना चाहते हैं तो उन्हें ना उनके पैकेट के साथ ही आप ज़रूर स्टोर करके रखिए उस फ्रिज में, तो ना आपको कीड़ों वाली दिक्कत भी नहीं आएगी। और फिर ना आपको इनमें कुछ भी डाल के रखने की ज़रूरत नहीं होगी और ये सभी ना लंबे टाइम तक काफ़ी अच्छे और फ्रेश बने रहेंगे। और कई बार ना अनजाने में हम लोग कुछ गलतियां कर देते हैं, जैसे कि जब भी हम अपनी रेफ्रिजरेटर को क्लीन करते हैं ना तो इस बात को ना हम नज़रअंदाज कर देते हैं कि जब भी हम क्लीनिंग करेंगे ना तो हमारा जो फ्रिज का दरवाज़ा है वो खुला रहेगा और हम लोग ना पावर ऑफ करना भूल जाते हैं। उससे ना काफ़ी ज़्यादा एनर्जी जो होती है ना कंज्यूम होती है। तो इस इस बात का भी ध्यान रखिए कि जब भी आप फ्रिज की या रेफ्रिजरेटर की क्लीनिंग करें तो जो उसका पावर बटन है ना उसको ज़रूर ऑफ करिए। वैसे तो हमारी यही कोशिश होनी चाहिए कि जो भी हम खाना बना रहे हैं ना वो उतना ही बनाएं कि हमारी पूरी फैमिली में वो कंज्यूम हो जाए, बट ना ऐसा पॉसिबल कम होता है। तो कभी भी अगर हमारा लेफ्ट ओवर फूड हो जाता है तो हमारी कोशिश ये होनी चाहिए कि वो ट्वेंटी फोर आवर्स में ही ख़त्म हो जाए। और ना उसके लिए हमें ये भी चीज़ ध्यान में रखनी चाहिए कि जब कभी भी हमें वो फूड कंज्यूम करना है ना तो उसके थोड़ी देर पहले आप उसको फ्रिज से बाहर निकाल के रख दें, जिससे कि वो जो फूड है ना वो हमारे रूम टेम्परेचर पे आ जाए और फिर ही ना आप उसको रीहीट करके खाइए। अगेन मैं एक बात और बताऊंगी कि आप उन्हीं बर्तनों का इसमें यूज़ करिए जिसमें आप उसे रीहीट कर सकें। अगर आप माइक्रोवेव में करना चाहते हैं तो आप माइक्रोवेव वाले बर्तन में रखिए, नहीं तो अगर आप गैस और इंडक्शन वगैरह का यूज़ करते हैं तो उस टाइप के बर्तनों में ही आप उन्हें रखिए। ऐसा करने से ना आपके बर्तन भी बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं होंगे। और ना अगर आपके घर में बच्चे हैं तो उनकी ना शुरू से ही ये आदत डालिए कि वो घर का ही कुछ कुछ खाएं, क्योंकि बाहर का हम सभी जानते हैं कितना अनहेल्दी होता है, अनहाइजीनिक होता है। तो हमारी ना यही कोशिश होनी चाहिए कि हमारे जो घर बच्चे हैं ना वो घर का ही खाएं। उसके लिए ना आप थोड़े थोड़े कुछ प्रिपरेशंस करके रखिए जिससे बच्चों को घर का खाना काफ़ी इंटरेस्टिंग लगे। और ना एक और तरीका है जिससे कि आप फूड वेस्टेज बचा सकते हैं कि आप ना मेजरिंग कप्स यूज़ करिए दाल चावल वगैरह बनाने के लिए, या आप ना एक साइज़ के ही कटोरियाँ या कुछ भी जिससे आप मेजर करके बना सकें। तो उससे ना क्या होगा कि आपको इससे एक अंदाज़ा लगेगा कि डेली आपका लंच या फिर डिनर होने वाला है ना वो कितनी क्वांटिटी में बन सकता है। तो एक ही मेजरिंग बोल या एक ही मेजरिंग कप्स ज़रूर रखिए।
हम सभी का ना ग्रॉसरी का बहुत सारा ऐसा सामान होता है जो हमारे कंटेनर्स में नहीं आता है, बच जाता है, लेफ्ट ओवर रह जाता है और वो ना हम लोग पैकेट्स में ऐसे ही रख देते हैं या तो हम लोग मार्केट से ऑफ ऑनलाइन वगैरह देख के इस टाइप के ना क्लिप्स ऑर्डर कर लेते हैं। तो इसके ना आप पैसे बचा सकते हैं। इनको ना सील करने का काफ़ी सिंपल तरीका है। इसके लिए ना आपको सिंपल गैस ऑन करना है और गैस की फ्लेम में ही ना इन पैकेट्स को हल्का सा आंच दिखा देना है। आपको आंच दिखाने के बाद इसको हल्का सा आप फिंगर से ही प्रेस करेंगे ना, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होता है ये, तो बस आपका काम हो गया। काफ़ी अच्छे से ये सील पैक हो जाते हैं और इसके लिए ना आपको अलग किसी टूल वगैरह खरीदने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये देखिए कितने सिंपल तरीके से कितने अच्छे से लॉक हो गया ये। अगर आप ये भी नहीं करना चाहते तो और ये बहुत सिंपल सा तरीका है। इस तरह के ना इलास्टिक बैंड जो होते हैं ना हम सभी के पास होते हैं, तो इनको ना आप ईजिली इस तरीके से होल्ड करके जो पैकेट्स होते हैं इनके ऊपर आप रबर बैंड लगा दीजिए। बट ये ना स्टैकेबल नहीं होते हैं। जो वो वाला तरीका मैंने बताया ना सील करने का, उससे ना चीज़ें एकदम पतली पतली होकर स्टैकेबल फॉर्म में हमारी वैनिटी में लगती हैं, तो काफ़ी सुंदर लगता है। और अगर आपको वो तरीका नहीं समझ में आ रहा है तो आप इस तरीके से रख सकते हैं। ये भी काफ़ी सिंपल तरीका है अपनी चीज़ों को स्टोर करने की। और अक्सर ना चीनी के डब्बों में चींटियां लगने की बहुत ज़्यादा शिकायत हो जाती है हमें, तो इसके लिए ना आप सिंपल दालचीनी यूज़ करिए। दालचीनी का टुकड़ा ना चीनी के डब्बे में आप डाल दीजिए और बस ढक्कन लगा के उसे रख दीजिए, तो देखिएगा आप चीनी में ना आपको कभी भी चींटियां नहीं दिखेंगी। तो ये छोटी छोटी सिंपल टिप्स एंड tricks है। आपको अगर पसंद आती है ये वीडियो आज की, और अगर ना आपने मेरी वीडियो को यहाँ तक देखा है और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। और ये ना मैं आपको जो शुगर दिखा रही हूँ ये देसी खांड है, ये नॉर्मल वाइट वाली शुगर नहीं है। ये हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छी होती है। आप चाहें तो आप इस पे आ सकते हैं, काफ़ी हेल्थ के लिए बेनिफिशियल होती है ये। और पिछले पाँच सालों से हम लोग इसे यूज़ कर रहे हैं और इसमें ना मुझे चींटियों वाली शिकायत नहीं हुई है। तो आज का वीडियो बस इतना ही। आप सभी से जल्दी ही मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, take care and Radhe Radhe.